तो दोस्तों आपका स्वागता है मेरे यूट्यूब चैनल टेक्नो बायमन और मेरा नाम है अमन्दीब तो दोस्तों ये वीडियो में मैं ये वाला जो मीटर है डिकैस्वन का 120 वायरलेस मीटर इसको कैसे लगाना है अपने साइकल पे वह लगाके पताऊंगा तो दोस्तों मैंने इसकी अलड़ी अन्बॉक्सिंग कर दी थी तो अन्बॉक्सिंग मैंने अलड़ी दिखा दिया बीच में क्या क्या अवेलेबल है अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी है तो वह वीडियो देख सकते हो आपके वह जो पैक में से कोई चीज मिसिंग तो है वो चीज confirm कर सकते हो तो मैं बिना किसी देरी के जल्दी से वीडियो यह शुरू करता हूं और इसको install करना start करते हैं तो दोस्तों इसमें आपको pouring का pack ठीक है एक mount जिससे आपको अपने meter को लगाऊगे और एक sensor मिलेगा और finally एक आपको speedometer मिलेगा और इसमें manual है picture दिखा दिखा के समझाया गया है कैसे कैसे आपको install करना है आए चलिए इसमें मोटी मोटी सी नजर मार लेते हैं ठीक है जब आप इसको खोलेंगे दिखाया गया है कैसे आप इसको install करो यहां पे इसके basically contents बताएगे है क्या क्या contents है कैसे rubber को sensor में लगाना है कितनी और कहां पे आपको install करना है और इसमें में मलती है वो मेंगन यहां पर बताएगै और यहां पर basically mount को बताएगे है कैसे आप ने माउंट लगाना है ठीक है और कैसे यहां पर आपने sensor को लगाना है और कैसे आप sensor का जो angle उसको adjust कर सकते हो यहां पर basically जो magnet है, magnet कहां पर आनी चाहिए, वो बताई गई है, ये mark होता है sensor पर, इसके पास आनी चाहिए magnet, और ये sensor को आप tilt कर सकते हो, basically 5 mm का distance होने चाहिए, 5 mm से ज्यादा नहीं होना चाहिए, minimum 5 mm, maximum 5 mm से अगर ज्यादा हुआ, तो आपका जो sensor है, वो sense नहीं कर पाएगा, magnet आ रही ह है, उसके पास सकते नहीं, तो ये basically overview है, इसमें क्या क्या चीज़े बताई गई है, और बाग की यहां पर आपको basically guide किया गया है, कैसे आपने, ठीक है, अपने जो size है, size और tire का size और उसकी width है, उसकी हिसाब से, आपने इसके अंदर अपने reading डाली है, फिर आपको जो properly, जो speed है, वो ही दिखाएगा, गलत speed नहीं दिखाएगा, जादा तर लोग complain करते है, accuracy नहीं है, brother accuracy कैसी होगी, अगर आपने meter को ही गलत बता रखा है, मेरा cycle का size कौन सा है, wheel का, तो properly वो ही size डालोगे, तो ही आपको पता लगेगा, और अगर पीछे घुमाता हूँ, पीछे क्या है पीछे basically वो ही setting का बताया गया है, आप इसमें कैसे meter या miles रख सकते हो, कैसे इसकी setting कर सकते हो, वो ही चीज़े बताई गई है, और ये सब लिखा है इसके manual में, तो basic सा overview आपको बता दिया है, चलिए अब इसको पहले install करते हैं, और साथ के साथ फिर इसको set करते हैं, भाई ये मैंने देखा, एक बड़ी आपने manual खोल ली ना, आपको पता नहीं चलेगा, manual को वापस जैसे थी, वैसे कैसे आना, हमेशा manual मोटी ही बंद होती है, आज मैं वीडियो अपने रूम के बाहर बना रहा हूं, तो आपको बाहर क्या थोड़ा शोर सुनाई देगा, उसके ल करने के बाद, अभी जो सबजीद वाले हैं, वो आना शुरू हो गई है, ठीक है, जो ट्रैफिक है, वो आने जाने लग पड़ा है, तो आवाज सुनने को आपको मिलेगी बाहर से, तो मैंने सारी के सारी चीज़े निकाल ली है, ठीक है दोस्तो, अब मैं लूँगा इस sensor को अब ये मैं फिल्म उतार दूँगा, अगर आप उपर रखना चाहो, रखे रह सकते हो, आपकी मर्जी है, मैं इसको उतार देता हूँ, और ये rubber मिली है साथ में, ठीक है, इसको ऐसे यहाँ पे इसके अंदर fit करना है, ठीक है, अब ये आपका जो fork है, मानलो ये fork है, वहाँ simple है, जो भी o-ring है, जो सबसे जदा tight है, उसके साथ आपने ऐसे बांद देना है इसको, और इसको angle आपने ऐसे adjust कर सकते हो, जैसे के manual में दिखाया था, इसको उसे lose करके, किस तरफ करना है, जिस तरफ आपका wheel है, उसी तरफ इसको आपने करना है, अब मैं इसको लगाँगा left side पे, तो मैं ऐसे थोड़ा सा angle कर दूँगा, अभी फिलहाल के लिए, बाकी हम जब fog पे लगाँगा, तब देखते हैं, यह अपना basically mount है, ठीक है, जहां पे हम जो यह meter है, इसको fit करेंगे, simple है, जो यह notch होता है, arrow है, ठीक है, यहां पे हमने इसको लगाना है, जो यह वाल खोलना है, सीधा इसको ऐसे खुमाएंगे और बाहर आ जाएगा, और यह 30 हाथ में magnet, ठीक है, simple है, इसको ऐसे खोल के, ठीक है, इसमें थोड़ी से जगा बन जाती है, फिर आपने इसको spoke पे लगाना है, चलिए इसको install करते हैं, सबसे पहले तो मैं लेता हूँ, जो sensor है, उ को ठीक है, यहाँ पे लगाने के बाद, यह लूँगा O-ring, O-ring के साथ जहां पे यह install हो गया, और फिर यह में लूँगा magnet, फिर magnet को ऐसे खोल के, यहाँ पे spoke पे लगाना है, आप देख रहे हो, और इसमें ध्यान देना है, एक side पे, एक side पे यह थोड़ा सा गहरा दिया ग करना है, जो basically जो यह lines है न, चाहे उपर लगा लो, चाहे नीचे लगा लो, basically, बिल्कुल इसके पास, ठीक है, मैं वील को थोड़ा खमा लेता हूँ, बिल्कुल इसके पास ऐसे fit होनी चाहिए, अब अगर ज्यादा नस्दीक है, तो थोड़ा सा इसको lose करके adjust कर लो, अब मै इसको यहां पे घस देता हूँ, चलो यह लग गया, अब मैं अपने cycle के handle पे यह mount को fit करूँगा, यह mount को fit करने के बाद, ठीक है, मैं यहां पे meter लगा सकता हूँ, अब basically आपकी, जो यह stem है, stem पे यहां पे fit कर सकते हो, ऐसे, यह आपने handle bar पे, यहां पे fit कर सकते हो, ठीक है अब handle bar पे fit करना है, यह stem पे fit करना है, वो आपकी choice है, आपकी मर्जी है, simple है, ऐसे o ring को यहां पे रखके, खीच के, अब यह वाला थोड़ा सा tight लग रहा है, तो यह वाला o ring नहीं ही लगाऊंगा, इससे थोड़ा सा बड़ा वाला ले लेता हूँ, यह ऐसे पकड़के, ख लगा देना है, अब जैसे मैंने इधा रख है, वैसे मैं पहले उस तरह भी लगाता हूँ, ताकि आपको दिखा सको, ऐसे खीच के, ठीक है, यह fit हो गया, अब और कुछी नहीं करना है, जब आपने यह meter set कर लिया, आप पहले भी लगा सकते हो, यह meter पहले set करने के बाद, इसको जब install करना आपता है, यह notch है, यह आप notch देख रहे हो, यह notch को जहां पे इसके अंदर arrow बना है, उसके साथ align करना है, align करना के बाद ऐसे, अगर यह mount घूंता है आपका, थोड़ा सा ऐसे पकड़ लो इसको, पकड़ के फिर इसमें lock कर दो, अब lock हो गया, जब खोलना ह सिंपल ऐसे इसको घुमा के बाहर निकाल लो, आप यह भी कर सकते हो, mount को अगर नहीं निकालना, तो o-ring को ही direct निकाल सकते हो, बड़ी है, इसको फिर संभालना मुश्किल हो जाएगा, अगर आपने o-ring खो दी, तो आपको नई o-ring लेनी पड़ेगी, या कुछ और जुगा फिल्म उतार दी, अब जब मैंने unboxing बनाई थी, तो मैंने आपको यह थोड़ा सा on करके दिखा दिया था, ठीक है, तो इसलिए भी यह on है, जब इसको off करना होता है, तब ऐसे इसको दबाता हूं, तो भी यह off होता है, दबा के रखना होता है, उपर वाले बटन को, basically उपर एक बटन है, ठीक है, नीचे दो बटन है, और अब यह off हो गया, अब इसको उपर से दबा के रखूंगा, और यह on हो जाएगा, hello बोल रहा है, hello बोलो इसको, नीची कमेंट करो, hello, hello, sorry, आज थंड बहुत है, ठीक है, बहुत दिनों बाद यहां पे इतनी थंड हुई है, त थोड़ा रणिंग नोस था उसके लिए, I'm really very sorry, अगर आपको annoying लग रहा है बीच में, ठीक है, उपर दोबारा बतायता हूँ, उपर आता time, नीचे आता अभी speed आ रही है, अगर आगे click करोगे, तो यहां पे देख रहो, average speed, अब average speed आना शुरू हो गया, तो यह average speed है, यह है total distance, अब यह meter बिल्कुल नी हुआ है, बिल्कुल भी ने चला है, और इधर आगया set, अब यहां पे आपको क्या करना है, basically जैसे जब तो आप first time on करोगे, यह आपको जो घड़ी है, इसको set करना है, wheel circumference, वो subset करना है, अब हम वही चीज़ इसमें करेंगे, अब यहां अब यहां पे टाइम गलत है, तीक है, अमें को 24 आर चाहिए, के 12 आर चाहिए, वो स्लेक्टर हूँगा, अमें को अब यहां पे 11 बज रहे हैं, 11 बज के लगबग 15 मिनिट हो चुके है, तीक है, अब इसको के कर दूँगा, डन हो गया, अब आगे जाओंगा, यह है वील सा एक्जामपल दिखा दूँगा, ठीक है, अब इसके ओपर क्लिक करूँगा, अब यह आपकी विर्थ होगी, आपका जो वील साइज है, वो 26 इंच का है, यह 27.5 है, यह 28 है, बड़ अगर आप और क्लिक कर होगे, यह 29 है, MTB, ठीक है, MTB होती है, अब यह आगे, MTB का भी आत जाता है, और अगर आपके पास specifically road bike है, तो आप यह 700 select करो, ठीक है, 20 AD होता है यह, अगर आपके पास road bike है, तो 700 select करना है, मेरे पास यह road bike है, यहाँ इसका जो wheel size है, 700 into 25 है, और 23 है, अलग-अलग size, ठीक है, जो width होती है, इसको मैं करूँगा OK, और अब मेरे जो width है, वो है 25 25 करूँगा, मैं select, क्योंकि जो back वाला wheel 25 है, मेरे पास, basically आपने यही ध्यान रखना है, जो आप आगे-पीछे, आपका wheel same होना चाहिए, tire same होना चाहिए, बढ़ अगर आप इसको front wheel पे install कर रहे हो, और इसका थोड़ा सा size का difference है, तो आप first वाला जो है, front wheel है, उसी के ही size लिखा हुआ है, ठीक है, ध्यान से अगर देखोगे, तो यह मैंने जैसे enter गया, यह 700 है, into 25, ऐसे ही आपने करना है, ठीक है, जो आगे size है, वो और जो पीछे thickness है, वो आपने add करनी है, तो आपको speed जो बढ़ी आएगी, बिल्कुल accurate आएगी, अब मैं आगे चलता हूँ, आगे क्या है, आगे लिखा है, यह किलो मीटर, यह मीटर में रखना है, ठीक है, यह आपने माइल्स में रखना है, इसको अगर मैं क्लिक करूँगा, यह आगया माइल्स, यह आगया मीटर, इंडिया में जातर हम मीटर ही चलता है, ठीक है, माइल्स नहीं चलता, किलो मीटर वाला ही रखते हैं, माईस वाला नहीं चाहिए, और आगे जाऊंगा, यह आल सेट हो जाएगा, यह यानि जो सारा आपने स्लेक्ट किया है, यह डिफॉल्ट पे चला जाएगा, फैक्टरी री सैट हो जाएगा, और यहां पे आ गया है, क्विट, आपने सब कुछ कर दिया है आप इसने, इसने आपको अभी ऑप्शन दिया है, क्विट करनेगा, अब हम क्विट करेंगे, अब यहां पे आगे, अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे, यहां पे मैं इंस्टॉल किया, ठीक है, इंस्टॉल हो गया, वील को थोड़ा सा घुमाता हूँ, देखिए, अब ऑच्त बहुता है, और बहुत ही एसान है, सिर्फ थोड़े देर का टाइम है, अब मैं वीडियोart बनाता हूँ, वीडियो बनानेके वीट के बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, क्यूंकि मैं को केमरा सैट करना पड़ता है, मैं को माइक कैसे लगी आपको ये वीडियो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर देना क्योंकि आज मॉर्निंग संडे है ठीक है और संडे को मैंने अपना कोई भी काम नहीं किया है अभी तक अभी त्यार हुआ हूं मॉर्निंग राइट पर जाना था बारिश बहुत हुई है और अज ठ देखने के बाद ठीक है आपकी हेल्प हुई होगी और पहती असानी से आप इंस्टॉल कर पाओगे मीटर को सो दोस्तों मेरी ऐसी ही और वीडियो को देखने के लिए मेरा चैनल देखते रहो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और लाइक जरूर करना अगर आपने होशर हो साइक्लिंग करते हो अपने सपोर्स को प्रैक्टिस करते हो मिलेंगे आपको ऐसी ही एक और वीडियो में तब तक के लिए हैपी साइक्लिंग बाई बाई